झारखंड के मुख्यमंत्री बनने जा रहे हेमंत सोरेन ने 5 साल पहले आज ही के दिन झारखंड विधानसभा का चुनाव हारने के बाद अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। ठीक 5 वर्ष बाद भाजपा जहां गठबंधन विहीन चुनाव के मोर्चे पर उतरी और बुरी तरह हारी, वहीं झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेता सोरेन ने कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल के साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ा और पूर्ण बहुमत हासिल किया। अब झारखंड बनने के 19 वर्ष बाद पहली बार झारखंड मुक्ति मोर्चा भी चुनाव पूर्व के अपने सहयोगियों के साथ पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने जा रही है। हेमंत सोरेन ने 38 वर्ष की उम्र में पहली बार 13 जुलाई 2013 को झारखंड के मुख्यमंत्री का पद संभाला था। वो इस पद पर 23 दिसंबर 2014 तक बने रहे और कार्यवाहक मुख्यमंत्री के तौर पर वो 28 दिसंबर 2014 तक पद पर बने रहे। 10 अगस्त 1975 को जन्मे सोरेन पूर्व केंद्रीय मंत्री और झारखंड के 3 बार मुख्यमंत्री रहे शिबू सोरेन के पुत्र हैं। शिबू सोरेन ने राज्य की कमान 3 बार संभाली, लेकिन एक भी बार वो सरकार नहीं चला सके। बता दें कि हेमंत सोरेन का जन्म बिहार के रामगढ़ जिले में हुआ था और उनके पिताजी को लोग गुरुजी के नाम से जानते हैं। हेमंत सोरेन के पिता ने 1970 के दशक में राजनीति में आदिवासियों के नेता के तौर पर कदम रखा था। आपको बता दें कि शिबू सोरेन 3 बार झारखंड के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। इस दौरान वो केवल 10 दिनों के लिए भी झारखंड के मुख्यमंत्री रहे। हेमंत भी अपने पिता के नक्शे कदम पर चले। 44 साल की हेमंत सोरेन की पत्नी का नाम कल्पना सोरेन है। दोनों के 2 बच्चे हैं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो हेमंत सोरेन की पत्नी राजनीति में सक्रिय नहीं है, लेकिन वो महिला विकास के कार्यक्रमों से जुड़ी हुई है। एक इंटरव्यू में कल्पना से जब पूछा गया था कि वो राजनीति में भविष्य में आएंगी, इस पर उन्होंने जवाब देते हुए कहा था कि अभी घर परिवार की जिम्मेदारियों को निभाकर खुश हूँ। बता दें कि जहां हेमंत सोरेन झारखंड की राजनीति में बड़ा नाम है, वहीं उनकी पत्नी भी कम चर्चा में नहीं रहती। हेमंत के 2 भाई बसंत और दुर्गा और एक बहन अंजलि है और सभी राजनीति से जुड़े हुए हैं। उनके बड़े भाई दुर्गा सोरेन की पत्नी सीता सोरेन भी विधायक रही हैं और लगातार चुनाव लड़ती रही हैं। 39 साल की उम्र में दुर्गा सोरेन का निधन 2009 में हो गया था। वहीं उनके छोटे भाई बसंत सोरेन भी झारखंड मुक्ति मोर्चा की यूथ विंग के अध्यक्ष हैं। आपको बता दें कि हेमंत दूसरी बार मुख्यमंत्री बनने वाले हैं। इससे पहले वो 15 जुलाई 2013 के झारखंड के 9वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले चुके हैं। इस पद पर वो 2014 तक रहे थे। राजनीति में अपने करियर की शुरुआत उन्होंने 2009 से की थी, जब वो राज्यसभा के सदस्य बने थे। अगर पहनावे की बात की जाए तो वो किसी भी नौजवान की तरह डेनिम्स यानी जीन्स पसंद करते हैं। आम दिनों में वो जीन्स, शर्ट और सैंडल में ही रहना पसंद करते हैं। रिपोर्ट के अनुसार हेमंत संगीत और ड्राइविंग का भी शौक रखते हैं, साथ ही वो खाने के भी शौकीन हैं। और सबसे दिलचस्प बात यह है कि उन्होंने पटना से कक्षा 12वीं में पढ़ाई की थी। इसके बाद वो BIT Mesra में एडमिशन लेकर इंजीनियरिंग करना चाहते थे। इलेक्शन कमीशन में जमा किए गए हलफनामे के अनुसार उन्होंने बिरला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में मैकेनिकल इंजीनियर के कोर्स में एडमिशन लिया था, लेकिन वो कोर्स पूरा नहीं कर पाए।
दीपक कुमार, Punjab Kesari स्टूडियो, दिल्ली। यदि आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो कृपया पेज को लाइक कीजिए। यदि आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना हो।